गुड इवनिंग सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, कोरोना का प्रकोप बढ़ता जा रहा है लगातार और इसकी स्पीड जो है वो 2020 की अपेक्षा जस्ट डबल स्पीड से कोरोना संक्रमण फैल रहा है। तो ऐसी स्थिति में इस बात की लगातार आशंका व्यक्त की जा रही है कि lockdown लगाया जाए। तो क्या एकमात्र विकल्प lockdown ही है? ऐसा नहीं है। इसके पहले राज्य सरकारों ने तमाम प्रयास किए। lockdown के अतिरिक्त नाइट कर्फ्यू है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना और भी तमाम प्रयास किए, लेकिन अंततः जब बात नहीं बनी तो देश का एक राज्य ऐसा भी है जहां पर 19 अप्रैल तक टोटल lockdown लगा दिया गया है, छः दिनों का टोटल lockdown. तो आइए जान लेते हैं वो कौन सा राज्य है, कौन सा शहर है जहां पर टोटल lockdown लगाया गया है। और दूसरी बात ये, अपने साथियों को ये जानकारी ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि इससे अगर थोड़ा सा भी वो अलर्ट हो गए, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया, तो शायद उनके राज्य में या उनके शहर में lockdown लगाने की नौबत ना आए। और lockdown कितना दिक्कत होती है, lockdown का दंश जिसने झेला है वो वही जान सकता है। पिछले साल जब lockdown लगा था तो क्या हालात थे ये आप सब जानते हैं। इसलिए ज़्यादा बेहतर तो ये है कि lockdown ना लगे, लेकिन फिर भी अगर lockdown लगा है 19 अप्रैल तक तो आइए जान लेते हैं कहाँ पर लगा है, ताकि आप लोग भी सावधान हो जाएं, अलर्ट रहें, सतर्क रहें, तो आपके यहाँ lockdown ना लगे। चलिए जानकारी शेयर करते हैं। तो ये खबर है भोपाल से। मध्य प्रदेश में कोरोना वायरस की कमर तोड़ने के लिए रोज़ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कई फैसले ले रहे हैं। दो दिन पहले 12 शहरों में lockdown लगाने के बाद सोमवार शाम निर्णय लिया गया कि राजधानी भोपाल में भी 19 अप्रैल सुबह 6 बजे तक COMPLETE LOCKDOWN रहेगा। राजधानी भोपाल में भी 19 अप्रैल सुबह 6 बजे तक COMPLETE LOCKDOWN रहेगा। इस दौरान चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने कहा कि अगले छः दिन तक शहर में सब कुछ बंद रहेगा। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि इस दौरान कुछ रियायतें दी जाएंगी, लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, आप भुक्तभोगी हैं पिछले lockdown के, तो रियायतें केवल आवश्यक सेवाओं के लिए दी जाएंगी। ये क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी भोपाल बंद का हुआ फैसला। सोमवार को हुई क्राइसिस मैनेजमेंट कमेटी की बैठक में मंत्री और भोपाल से विधायक विधायक विश्वास सारंग ने प्रस्ताव रखा था कि शहर में बढ़ते मामलों को देखते हुए भोपाल को लॉक कर दिया जाए। तो भोपाल में 19 अप्रैल तक COMPLETE LOCKDOWN लगा दिया गया है। तो ये जानकारी अपने सभी साथियों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि सावधान रहें, सतर्क रहें। अगर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, देखिए ये प्रकोप इतना तेज़ी से बढ़ क्यों रहा है, इसकी वजह यह है कि लापरवाही बरती जा रही है। आम जनता जो है वो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रही है, मास्क का प्रयोग नहीं कर रही है, इसलिए कंट्रोल नहीं हो रहा है। जबकि पिछली बार ऑल ऑफ सडन जब पूरी तरह से सब कुछ लॉक कर दिया गया था तो उसके बाद लोगों में काफ़ी जागरूकता आई थी और कंट्रोल कर लिया गया कोरोना को। लेकिन इस बार चूंकि जागरूकता लापरवाही में बदल चुकी है, इसलिए ये कंट्रोल नहीं हो रहा है। तो मेहरबानी करके आप लोग जो है कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करिए, तभी सुरक्षित रह सकेंगे और तभी lockdown से बचेंगे। Okay, thank you.